हेलो एवरीवन, खुश आमदीद है आप सबको अपने स्कूल के चैनल Oriental Public School में। अजीज़ बच्चों, आज हम क्लास नाइन्थ के ग्रामर ग्रामर के हिस्से यानी कवायद के हिस्से फ़ेल और उसकी किस्में उसके बारे में तफसील से पढ़ते हैं। तो फ़ेल से मुराद है काम, जिससे किसी भी काम का होना या करना ज़माने के लिहाज से पाया जाए उसे ही फ़ेल कहते हैं, जिसे इंग्लिश में वर्ब कहा गया है। तो फ़ेल किसे कहते हैं? यह सवाल दिया गया है, फ़ेल किसे कहते हैं। फ़ेल और मसदर का तारीफ़ भी एक जैसा ही होता है, लेकिन मसदर में ज़माना नहीं पाया जाता है और फ़ेल में ज़माना पाया जाता है। तीनों ज़माने में से कोई ज़माना मौजूद होता है तो उसे ही फ़ेल कहते हैं। तो फ़ेल वो कलमा है जिससे किसी काम का होना या करना ज़माने के साथ समझा जाए, यानी जो काम हो रहा है या होता है उस काम में के साथ साथ उसमें ज़माना यानी वक्त का भी पता चलता है, तो उसे ही फ़ेल कहते हैं। जैसे हामिद आया, इस जुमला में जो है आया ये फ़ेल है। जैसे महमूद खेला, तो खेलना एक फ़ेल है। बाज़ार, मैं बाज़ार जाऊंगा, तो यहाँ पे जाऊंगा ये फ़ेल है। जैसे यहाँ पे दिया गया मैं, तो मैं हो गया आपका फ़ाइल, बाज़ार मफूल, जाऊंगा ये फ़ेल। वो खाना बना रही है, तो इस जुमला में भी जो है वो बना रही खाना जो है फ़ेल है वगैरह जो है इन जुमलों में आया, जाऊंगा, बना रही है फ़ेल की किस्में हैं या फ़ेल है। इन तीनों जुमले में जो है ज़माने का इजहार भी होता है और काम का भी पता चलता है, तो इसे ही फ़ेल कहते हैं। तो फ़ेल से मुराद ही है वो कलमा जिससे किसी काम का होना या करना ज़माने के साथ साथ समझा जाए, उसे फ़ेल कहते हैं। तो इससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि फ़ाइल यानी सब्जेक्ट क्या है, मफ़ूल क्या है। तो कोई भी सेंटेंस या जुमला को बनाने के लिए उसमें तीन चीज़ों की ज़रूरी होती है, ज़रूरत होती है, जैसे फ़ाइल यानी सब्जेक्ट, फ़ेल यानी वर्ब, मफ़ऊल यानी जिसे ऑब्जेक्ट कहा गया है। तो यहाँ पे देखते हैं फ़ाइल क्या है या फ़ाइल किसे कहते हैं। काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं, यानी जिसके ज़रिए काम हो रहा है या होता है वो फ़ाइल कहलाता है। जैसे शबनम आई, अनवर गया, तो यहाँ पे अनवर और शबनम जो है फ़ाइल है, यानी दोनों में ही जो है सब्जेक्ट दोनों नाम आया है, तो इस तरह से ये फ़ाइल कहलाते हैं। उसके बाद है मफ़ऊल, जिसे ऑब्जेक्ट कहते हैं, जिस पर काम आ, काम का असर पड़े, यानी काम जो शुरू किया है वो तो फ़ाइल हो गया, जिसके ऊपर काम का असर पड़ रहा है, इफ़ेक्ट पड़ रहा है, वो मफ़ऊल कहलाता है। जैसे हामिद रोटी खाया खा रहा है, शकीला दूध पी रही है, इन जुमलों में रोटी और दूध मफ़ऊल है, यानी यहाँ पे काम का असर जो है इन पर पड़ रहा है, तो इसी वजह से ये मफ़ऊल कहलाते हैं। तो फ़ाइल और मफ़ऊल में जो है फ़र्क ये है कि फ़ाइल सब्जेक्ट, मफ़ऊल ऑब्जेक्ट। इसके बाद है ज़माने के एतबार से फ़ेल की कितनी किस्में हैं। तो फ़ेल को जो है दो तरीक़ों से बांटा गया है, एक है ज़माने के एतबार से, दूसरा है जुमला की बनावट के एतबार से। तो पहले पढ़ते हैं हम लोग ज़माने के एतबार से फ़ेल की कितनी किस्में हैं। जवाब लिखा गया है यहाँ पे देखिए, ज़माने के एतबार से फ़ेल की तीन किस्में हैं। पहला नंबर पे आता है फ़ेल माजी, फ़ेल हाल, फ़ेल मुस्तकबिल। तो फ़ेल हाल या फ़ेल माजी, फ़ेल माजी से मुराद है वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना गुजरे हुए ज़माने में मालूम हो, यानी काम जो है वो जो हुआ था शुरू हो, काम जो हो रहा था या हुआ है वो पहले हो चुका है, काम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है या हो गया है, उसका तासीर नहीं है, तो वो जो है फ़ेल माजी कहलाता है। वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना गुजरे हुए ज़माने में मालूम हो तो उसे फ़ेल माजी कहलाता है, कहते हैं। ये पुराने या फिर ये कह सकते हैं पुराने वाक़यात, तारीख़ों और थाथे थी से ज़ाहिर होता है। ये जो इजहार होगा उसका, हमें उसका जो है तारीख़ी वाक़या उसमें था थे थी का जो है सिंबल्स पाए जाएंगे। जैसे अली ने ख़त लिखा, तो यहाँ पे काम ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, यानी ख़त लिख चुका है, अभी भी नहीं लिख रहा है, ना ही लिखता है, तो ये फ़ेल माजी कहलाता है।
कल बारिश होती होती थी, यानी कल बारिश शुरू हुई थी तो वो होती ही थी। तो यानी काम बिल्कुल कंप्लीटेड है। इसमें था, थे, थी का जो है इजहार होते हैं फ़िल माजी में। उसके बाद है फ़िल हाल, यानी प्रेजेंट। हाल से मुराद प्रेजेंट तो वो फ़ेल है जिससे किसी काम का करना या होना मौजूदा ज़माना या ज़माना हाल में ज़ाहिर हो। कोई भी जो काम हो रहा है या होता है, वो फ़ेल हाल को ज़ाहिर करे या मौजूदा ज़माने को ज़ाहिर करता है तो वो फ़ेल हाल कहलाता है। जैसे अहमद क्रिकेट खेल रहा है, यहाँ पे लफ्ज़ आया खेल रहा है। फौजिया किताब पढ़ रही है, यहाँ पे रही है, पढ़ रही है, रहा है, ता है, ते है, ती है, रहा है, रहे है, रही है, ये इनके इलामात या सिंबल्स होते हैं। तो फ़िल हाल से मुराद वो फ़िल जिसे किसी काम का जिसे किसी काम का करना या होना मौजूदा ज़माना या हाल में ज़ाहिर हो तो उसको फ़िल हाल कहते हैं। इस तरह से जो है ज़माना मुस्तकबिल। ज़माना मुस्तकबिल से मुराद वो फ़ेल है या फ़ेल मुस्तकबिल से मुराद वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना आने वाले ज़माने को ज़ाहिर करे। यानी कोई भी जो काम हो रहा है वो किसको ज़ाहिर करता है? आने वाले ज़माने को बयान करता है। आइंदा ज़माने में या फ्यूचर में कोई काम होने वाला है या कोई काम होगा, उसको अगर बयान कर रहा है, उसको अगर ज़ाहिर कर रहा है तो ये फ़िल मुस्तकबिल कहलाता है। जैसे मैं पटना जाऊँगा तो लफ्ज़ आया जाऊँगा या फिर गा <coughs> जाऊँगा, गी, गे वगैरह जो है आते हैं। मार्च महीने में इम्तिहानात शुरू हो जाएँगे वगैरह जो है फ़िल मुस्तकबिल की मिसाल है। इस तरह से जो है मुस्तकबिल के तो बता दिए। उसके बाद जुमला के बनावट के एतबार से भी जो है फ़िल की चार किस्में होती हैं। यानी ये तो हम लोग पहले पढ़े ज़माने के एतबार से फ़िल की तीन किस्में हैं, फ़िल हाल, फ़िल माजी, फ़िल मुस्तकबिल। अब जो है जानते हैं फ़िल फ़िल की जो है चार किस्में हैं वो जुमला के बनावट के एतबार से। जैसे फ़िल मारूफ पहला नंबर पे आता है तो वो फ़िल है जिसका फ़ाइल जुमला में मौजूद हो। कोई भी जो जुमला है, उस जुमला में अगर सब्जेक्ट पाया जाता है तो वो फ़िल मारूफ कहलाता है। जैसे अहमद अहमद लिखता है तो अहमद यहाँ पे हो गया फ़ाइल, यानी फ़ेल मारूफ, ये फ़ेल मारूफ कहलाएगा। फ़ेल मजहूल वो फ़ेल जिसका फ़ाइल जुमला में मौजूद ना हो, यानी इसका फ़ाइल या सब्जेक्ट जो है जुमला में मौजूद नहीं होता या नहीं पाया जाता है। मफ़ूल को फ़ाइल का कायम मुकाम बनाया जाता है, यानी जो ऑब्जेक्ट होते हैं उसको ऑब्जेक्ट को ही जो है सब्जेक्ट के तौर पर उस जगह पर बैठा देते हैं या उसको काम में लगा देते हैं, तो उसे फ़ेल मजहूल कहते हैं। जैसे पानी गर्म हो गया, तो लफ्ज़ आया पानी गर्म हो गया, ये मफ़ूल की मिसाल है। यहाँ पे फ़ाइल नहीं होता है, ये ऑब्जेक्ट जो होते हैं उसको सब्जेक्ट के तौर पर बयान किया गया है। जैसे पानी गर्म हो गया तो पानी आपका ऑब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पे सब्जेक्ट के तौर पर इसको बयान किया गया है। इसी तरह से जब फ़ेल लाजिम, तो वो फ़ेल है जो सिर्फ फ़ाइल से मिलकर पूरा मानी अदा कर दे। फ़ेल लाजिम से मुराद वो फ़ेल है जो सिर्फ फ़ाइल से मिलकर, यानी फ़ेल और फ़ाइल, सब्जेक्ट और वर्ब से मिलकर के जो है मानी को पूरा कर दे, उसके मफ़हूम जो होता है उसको मुकम्मल कर देते हैं, तो उसको फ़ेल लाजिम कहते हैं। उसमें ऑब्जेक्ट या फ़ेल ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मफ़ूल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो उसको फ़ेल लाजिम कहते हैं। जैसे बारिश हो रही है, आंधी आ गई। आखिर में चौथा नंबर पे आता है फ़ेल मुतअद्दी। फ़ेल मुतअद्दी से वो मुराद वो फ़ेल है जो सिर्फ फ़ाइल से मिलकर पूरा मानी अदा ना कर सके, यानी फ़ाइल यानी सब्जेक्ट और फ़ेल से मिलकर उसके मफ़हूम को पूरा ना कर सके, उसके मफ़हूम या मतलब को जो है ज़ाहिर ना कर सके, उसके लिए ऑब्जेक्ट या मफ़ूल की भी ज़रूरत पड़े तो उसको जो है फ़ेल मुतअद्दी कहते हैं। यानी इसमें फ़ाइल, फ़ेल, मफ़ूल तीनों पाए जाते हैं, तो वही फ़ेल मुतअद्दी मुतअद्दी कहलाता है। जैसे नुदरत ने कॉपी फाड़ दी, मैं ख़त लिखता हूँ, तो यहाँ पे मैं सब्जेक्ट, ख़त ऑब्जेक्ट, लिखता हूँ फ़ेल। इसमें नुदरत कापी, नुदरत ने कापी फाड़ दी, तो नुदरत हो गया फ़ाइल सब्जेक्ट, कापी मफ़ूल ऑब्जेक्ट, फाड़ दी, ये फ़ेल यानी वर्ब। इस तरह से जो है ये फ़ाइल, फ़ेल, मफ़ूल तीनों इस जुमले में मौजूद है, तो ये फ़ेल मुतअद्दी कहलाता है। इस तरह से आज जो है हम लोग ये पे रखते हैं।